नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. हमारे देश के दो और समुद्र तटों को Blue Flag का दर्जा मिला है या टैग मिला है, और इससे पहले पिछले वर्ष ही आठ समुद्र तटों को ये टैग मिला था, जिसे मिलाकर अब भारत में टोटल दस ऐसे समुद्र तट हो गए हैं जिन्हें Blue Flag का टैग मिला है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Blue Flag क्या है, टैग को पाने के लिए किसी समुद्र तट को किस प्रकार का होना चाहिए और इसका महत्व कितना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। आपके लिए सवाल है कि विश्व महासागरीय दिवस कब मनाया जाता है? इसका आप आंसर कीजिए। इसका आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। जैसा कि इस मैप में आप देख सकते हैं, पिछले वर्ष इन आठ जगहों को Blue Flag प्रदान किया गया था, जिसमें SHIVRajpur जो कि गुजरात में है, GHOGHLA जो दीव में है, KASARKOD और PADUBIDRI-Karnataka में है, KAPPAD-Kerala में, RUSHIKONDA- Andhra Pradesh में है, GOLDEN-Odisha में और RADHANAGAR- Andaman में है। अब बात करते हैं कि Blue Flag tag kya hai और ये समुद्र तटों को किस प्रकार प्रदान किया जाता है। तो Blue Flag यानी साफ सुंदर बीच। ये Blue Flag tag उन बीचेस को दिया जाता है जो साफ हों, टूरिस्ट, टूरिस्ट और पर्यावरण के लिहाज से बहुत ही अच्छा हो और यहाँ पारिस्थितिकी की सुरक्षा की जा रही हो। इसमें कुल मिलाकर तैंतीस ऐसी शर्तें हैं जिनका पालन करने पर Blue Flag tag दिया जाता है। इन शर्तों को चार वर्गों में बांटा गया है। ये चार वर्ग हैं पर्यावरण शिक्षा और सूचना, दूसरा है नहाने वाले पानी की गुणवत्ता, तीसरा है पर्यावरण प्रबंधन और चौथा सुरक्षा समेत अन्य सेवाएं इसमें शामिल हैं। Blue Flag देने की शुरुआत Denmark के फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन ने की है। इसे शॉर्ट में एफ ई ई बोलते हैं। एफ ई ई एक non profit non governmental organisation है। इससे साठ देशों के पैंसठ संगठन जुड़े हुए हैं। एफ ई ई के पांच प्रोग्राम चल रहे हैं जिसमें Blue Flag शामिल है। बाकी चार Blue Flag के अलावा eco schools, young reporters for the environment जिसे वाई आर ई भी बोलते हैं, learning about forest and green key international और दुनिया भर में सतहत्तर देश इसके सदस्य हैं। अब बात करते हैं फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन के इतिहास के बारे में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर आपको कोपेनहेगन Denmark में मिलेगा और इस संस्था के द्वारा Blue Flag certificate देने की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। जिस भी बीच को Blue Flag tag मिल जाता है तो इसका मतलब होता है कि वो बीच प्लास्टिक मुक्त, गंदगी मुक्त, लोगों के लिए साफ पानी की मौजूदगी और कई सुविधाएं बेहतर होंगी। अगर अपने भारत की बात की जाए तो भारत ने Blue Flag मानकों के मुताबिक अपने समुद्र तटों को विकसित करने का पायलट प्रोजेक्ट दिसंबर दो हज़ार सत्रह में शुरू किया था। इस प्रोजेक्ट के अनुसार सभी तटीय राज्यों में तेरह समुद्री तटों के Blue Flag certificate के लिए चुना गया है। इस प्रोजेक्ट के दो मूल मकसद हैं। पहला, भारत में लगातार गंदगी और प्रदूषण के शिकार होते समुद्र तटों को इस समस्या से निजात दिलाना और दूसरा, सतत विकास और tourism सुविधाओं को बढ़ाकर भारत में इको फ्रेंडली tourism विकसित करना है। आपको जानकर हैरानी होगी कि अब तक जितने भी भारतीय समुद्र तटों को Blue Flag मिले हैं, ये पूरे एशिया जोन में पहली बार मिले हैं। बाकी किसी देश के किसी तट को Blue Flag नहीं मिला है। और उड़ीसा के कोणार्क तट पर मौजूद Chandrabhaga beach blue flag tag पाने वाला पहला भारत का ही नहीं, एशिया का पहला बीच है। भारत में समुद्री तटों को Blue Flag के मुताबिक विकसित करने का काम society for integrated coastal management यानी साइकॉम नाम की संस्था करती है, जो हमारे देश के भारतीय पर्यावरण मंत्रालय के अंडर वर्क करती है। साइकॉम के द्वारा ही दो वर्षों में beach environment and aesthetics management services तैयार किया गया है, जिसका उद्देश्य तटीय पारिस्थितिकी की सुरक्षा करना, लोगों को स्वच्छता के लिए जागरूक करना और प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा करना है। सबसे पहले समुद्र तटों को साफ बनाने का काम फ्रांस के पेरिस से शुरू हुआ था और दो साल के अंदर ही यूरोप के करीब सारे समुद्र तट Blue Flag tag से लैस हो गए थे और अभी तक दुनिया के चौवालीस देशों के लगभग साढ़े चार हज़ार समुद्र तट और boat operators blue flag tag से जुड़ चुके हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सबसे ज़्यादा Blue Flag tag पाने वाले बीचेस किस देश के होंगे, तो सबसे ज़्यादा Blue Flag tag पाने वाला देश स्पेन है, जिसके पाँच सौ छाछठ beaches blue flag tag पा चुके हैं। इसी के साथ ये विश्व में सबसे ज़्यादा Blue Flag tag पाने वाला देश बन गया है। भारत में इस बार दो समुद्र तटों, तमिलनाडु में कोवलम को और पुदुचेरी के ईडन को Blue Flag मिला है। एक ट्वीट करके हमारे पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने खुशी व्यक्त की है और सभी को बधाई देते हुए कहा है कि यह प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में स्वच्छ और हरित भारत की दिशा में एक और कदम है। और इसी के साथ अब भारत में 10 Blue Flag beaches हो गए हैं। और इन्होंने अपने विज़न को आगे बढ़ाते हुए ये भी कहा है कि आने वाले पाँच वर्षों में सौ और समुद्र तटों को विकसित करने का लक्ष्य रखेंगे। अब आखिर में सवाल पर आते हैं जो मैंने पूछा था कि विश्व महासागरीय दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है आठ जून को। World ocean day United Nations द्वारा हर वर्ष आठ जून को मनाया जाता है। पिछले साल के वर्ल्ड ओशियंस डे का थीम था the ocean life and livelihood. इसे हर वर्ष समुद्र के महत्व को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। तो ये थी Blue Flag टैक्स जुड़ी कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.